नमस्कार स्वागत अब सभी का न्यूसरूम पोस्ट में दा ग्रेट इंडियन कपिल शो का पहला एपिसोड एक दम धमाकेदार रहा रनबीर कपूर मानीतू और बेहन रिद्मा के साथ इस सीजन के पहले केस्ट बनकर शो में पहुचे थे अब मेकर्स ने दूसरे एपिसोड का प्रोमो रिलीज कर दिया है जो और भी धमाकेदार होने वाला है ऐसा इसलिए क्योंकि इस बार क्रिकेटर रोहिट शर्मा और स्रेय सायर शो में पहुचेंगे दोनों टीम इंडिया के बारे में मज़ेदाल खुला से करते हैं जिन से सब हसी से लोट पोट हो जाते हैं कपिल शर्मा भी दोनों से उने लेकर कई मज़ेदार सवाल पूसते हैं ग्रेट इंडियन कपिल शो के दूसरे एपिसोड में कपिल शर्मा खुद नवजोत सिंग सिद्धू भी बने नजर आएंगे और एक क्रिकेट मैच भी होगा। यह एपिसोड कितना धमाल मचाने वाला है इसकी जलक नए प्रोमो में देखने को मिली है। ग्रेट इंडियन कपिल शो के नए प्रोमो को कपिल शर्मा रोहिट शर्मा से पूछते हैं कि आज खल तो इस टम्स पर भी माइक लगे रहते हैं तो भाई कभी आपने किसी को गुस्य में प्रवचन दे दिया हो। इस पर रोईट शर्मा जवाब देते हैं कि कर भी क्या गर सकता हूँ हमारे लड़के सुस्त मुर्गे हैं पाकती ही नहीं है फिर सुनील ग्रोर की एंट्री होती है जो इस बाद नए गेटप में नजर आते हैं पर रोईट शर्मा से कहते हैं कि वो टीम इंडिया में जगा ज बोलते हैं कि ओपनिंग तो भूली जाओ यार इस पर सभी लोग ठाके लगा कर हसते हैं मज़ा तब आता है जब कपिल शर्मा नवचोज सिंग सिंदू बनकर बहुशते हैं वह एक तम उनके गेटप में नजर आते हैं और उनके वन लाइनर्स और शायरी बोलते नजर आते मालू हो कि नवचोज सिंदू कॉमेडी नाइट्स विद कपिल में चल से तब शो में उनकी शायरी की खूब चर्चा हुआ करते थी अब भले ही नवचोज सिंदू कपिल के शो का हिस्सा नहीं है पर वह कॉमेडियन अकसर ही उनको लेकर अर्चना पूरण सिंग पर तंज क किया जाएगा यानि कि इस बार का एपिशोड जो होने वाला है वो मज़ेदार होगा और भी तमाकेदार होगा क्योंकि भारत के दो बड़े कि लाड़ी एक कप्तान रोहित शर्मा और दूसरे शेयर जब वहां शो में आएंगे इतना तो दय है कॉमेडी के ठाके लगाने क के तयार होगे और साथ में टीम इंडिया से जोड़े कई कुला से होने के आसार तेरे साथ इसकोड बसक नहीं और भी ख़बरों के देख तरी इसकोड़ी नहीं